तो आज विनिया में जिसका गर्वना ठेड़ता हो, संतान ना हो रही हो, सफेद आकडे की जड़लो, उस जड़को तुमरुका जी का नाम लेकर 21 बार शिवलिंग पर से घुमालो, तो रजस्वला धर्म के साथवे दिन, नारी साथ दिन तक काम नहीं करती, साथवे दिन उस जड़को कमर पर बांध लो, पीपल के पत्ते को शिवजी पर चड़वाओ, उस पत्ते का पत्ते को लाकर उसको गाए के दूद में उखालो, रात्री को सोने से पहले पती और पत्तनी उस दूद का पान करकर तुमरुका जी का नाम लेकर पीकर फिर सो लो, महराज तीन से चार महिना ज्यादा से ज्यादा अगर प्रबल कड़क योग हैं तो बाबा छे महिना बहुत हो गया जड़को बंदी रेंदो कमर में लाल धागे में भगवान करपा करेगा संतान अवश्य देगा जहां डॉक्टर भी हार जाते हैं उस लेडिस ने सुबाई भी थी रही थी कि डॉक्टर ने वना कर दिया था संतान के लिए पर बाबा की कृपा हुए शिवक की करपा करूना सागर संकर कृपा करे और फिर निवेदा ने अगर गर्वस्त बालक है डॉक्टर करें की आपरेशन करना पड़ेगा तो साथ डली गुड की लो और गुड की जाती जिए 거죠 दे नार्मल ही डिलेवरियो रिटेम आपरशन नहीं कि शंकर की उपासुत तुम रुकाजी का नम सहज नहीं जिसके नयन जा रहे हो रोशनी कम ओठी चली जा रिए रोशनी जाती जाये गां नार्या का कि महराट शिवक्पासौक्ण का हुपासौ क को प्वणू दिया शंकर के मंदर में लगा दो उस पर एक प्लेत रगदो काजल निकाल कर उसको घी में लगा कैसे नहराव नो में लगाना प्रहर हो कर दीजिए तुम्रुका जी का इसमर्ण करका चांद को देखिए इस्मर्ण करिए रोष्णी बढ़ेगी मेत्र की रोष्णी प्रवल होने लगी चैस्मा उतर जाए तुम्रुका नाम कोई साधर्ण है जो शंकर की कथा कर स्तत्व करना आनंद भाव जो दे रहें वह साधर्ण नहीं हो सब्सक्राइब तुम्रुका जी ने कथा कही और शिव और पार्वती उसकी यजमान बने